नमश्कार साथियों, Target with Alok Online Institute में मैं जीडी पांडे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ प्यारे साथियों, कहते हैं कि अगर अवसर आपके सामने हो, अपॉर्चुनिटी आपके सामने हो तो उसको भुनाना आपकी जिम्मेदारी है, उसे कैश कराना आपकी जिम्मेदारी है अवसर जीवन में बार-बार नहीं मिलते, इसलिए अगर कभी भी अवसर हमें मिलते हैं, अपॉर्चुनिटी इस हमें मिलती हैं भारत में जो लोग पैदा होते हैं उसमें से वो लोग जो विज्ञानिक बनने का सपना देखते हैं या विज्ञान से जुड़े कामों को करने वाले संस्थान में नौकरी पाने का सपना देखते हैं कुछ संस्थान भारत में ऐसे हैं जहां पर नोकरी करना ड्रीम होता है सपना होता है और उनमें से ही एक संस्थान है बार्क भाभा एटामिक रिसर्च सिंटर और बार्क ने 2023 में नोकरियों की भरमार बंपर वेकेंसी अनौंस कर दी है इतनी नोकरिया आई टी आई बीटेक और डिप्लोमा केटेगरी के लिए दिया है जितनी नोकरिया प्राया कम देखने को मिलती है इतने बड़े प्रतिष्ठित संस्थान में चार हजार से अधिक वेकेंसी चार हजार तीन सो चोहत्तर वेकेंसी चार हजार से अधिक वेकेंसी आपकी बार्क में अनौंस हुई है तो इस vacancy को भुनाने के लिए इस opportunity को भुनाने के लिए यह अती आवश्यक है कि आप इसको शुरुवात से ही समझ ले शुरुवात से ही जान ले कि आखिरकार इस vacancy में आप कैसे क्या plan करके इसको crack कर पाएंगे अगर आप इस thumbnail को देखना चाहें आप यहाँ पर देखें तो लिखा है न बंपर vacancy बंपर भरतिया बीटेक के लिए भी है एक बहुत बढ़िया बात है किसी को निराश नहीं किया गया है सबका मान रखा गया है बीटेक के लिए है डिपलोमा के लिए है और ITI के लिए भी है डिपलोमा के लिए बंपर vacancies है आई टी आई के लिए बंपर vacancies है तो अगर आपने डिपलोमा या बीटेक किया है तो आपके तो मौके और भी जादा है बीटेक किया है तो भी आपके पास मौका है लेकिन यह opportunity यह मौका आपके हाथों से निकलना नहीं चाहिए इस बात का विशेस द्यान आपको रखना पड़ेगा ये कुल मिलाकर के 23 पेज का नोटिफिकेशन है जो उसका प्रिंट आउट भी मेरे हाथों में है पूरा नोटिफिकेशन में पढ़ रहा था डीटेल में और इसके लावा इसका PDF भी है हम उन सभी तमाम points पे बात करेंगे जिन points का हैं आपको complete संपौण जानकारी आपको मिलता है आई ये हम बाधशित को प्रारम करते हैं देखे government of India department of atomic energy department of atomic energy D.A.E. Department of Atomic Energy D.A.E. Department of Atomic Energy D.A.E. की तरफ से vacancy announce हुई है सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कि सबसे पहले आपको किस बात पर दिहान देना चाहिए तो इसकी date पर opening date and time for submission online application exam form भरने की जो opening date है वो है 24 April 24 2023 तो 24 April से form भरने प्रारंब हो रहे हैं और 22 मई तक ये form भरे जाएंगे यानि लगभग देखा जाए तो लगभग लगभग एक महीना आपके पास form भरने का है तो आप इंतजार मत करिए कि एक महीना है तो हम तीसमे दिन form भरेंगे या last में भरेंगे यथा शिग्र आप इस form को भर दीजिए और अपनी तयारी को start कर दीजिए प्रारंब कर दीजिए इस तयारी में बार्क में नौकरी पाने में target विदालोक online institute का क्या योगदान रहेगा हम आपके लिए क्या कर सकते हैं free batches, paid batches की सहाइता से, theory questions की सहाइता से जो भी हम कर सकते हैं वो करने का पूरा प्रयास करेंगे इसका आश्वस्ति मैं आपको देता हूँ अब देखिए अगर हम recruitment की बात करें तो दो तरह का recruitment है पहला जो recruitment है वो direct recruitment है और दूसरा है training scheme है जिसमें stipendry trainee, stipendry trainee का मतलब होता है जिन्हें training के दरान भी पैसे मिलते हैं, salary मिलती रहती है तो यह दो तरह के recruitment है पहले recruitment में देखा जाए तो technical officer की 181 post है, group A का, scientific assistant B की 7 post है और technician B की 24 post है ठीक है न और अकर हम training scheme या फिर stipendry trainee की बात करें तो आप देखिए यहां का numbers देख करके आप चौक जाएंगे 1216 vacancy यहां पर है और 2946 vacancy यहां पर है category 1 में 1216 vacancy है और category 2 में 2946 vacancy है category 1 diploma students के लिए है category 2 आपका ITI students के लिए है vacancy का number देखिए 1216 vacancy आपकी शिकायत रहती है कि vacancy कम आती है vacancy proper आती है आपका focus कम रहता है आपकी awareness कम रहती है आपकी तैयारी कम रहती है दोसरों में दोश निकालने वाला वेक्ति जीवन भर दोशों की list बनाता रहता है और उसकी diary भर जाती है लेकिन अपने पर काम करने वाला वेक्ति हमेशा अपने कम्यों को दूर करके वह सफल वेक्ति बनता है जिसको बनने की वह इक्षा रखता है तो वेक्ति बहुत है 1216 वेकंसि कम नहीं होती 2946 वेकंसि कम नहीं होती इस टैपेंड आपको क्या मिलेगा first year में आपको category 1 वालों को 24.000 रुपे मिलेगा second year से 26.000 मिलेगा ट्रेनिंग के दौरान पे और जो category 2 वाले हैं उनको first year में 20,000 मिलेगा दूसरे साल उनको 22,000 रुपए मिलेंगे तो ये देखिए इसका detail है इसके बाद अगर हम detail की बात करें direct recruitment की बात करें detail की बात करें तो यहां पर सारे pages हमारे काम के नहीं है जहां से काम के हैं मैं वहां से बातचित करना शुरू कर रहा हूँ देखिए electrical से हमारे काम का है अगर देखे हम तो electrical में total vacancy 15 है और instrumentation में 8 है mechanical में 44 है metallurgy में 3 है यह सारे discipline बहुत common नहीं है लेकर electrical mechanical में देखे हम लोग तो यह vacancies आपकी है यहां से आप देख सकते हैं civil मेंभी आपकी 20 vacancy है chemical में 20 vacancy है तो civil से आप में diploma किया है तो 20 vacancy आपके लिए है अगर आपने electrical से किया है तो आपके लिए total 23 vacancy है अगर आपने mechanical से गया है तो आपके पास 44 vacancy है ठीक है न यह है और इसके लिए इन सभी vacancies के लिए qualification क्या है BE और BTEC ठीक है इसमें आप BE या BTEC है तो ही आप ये form भर सकते हैं तो ही आप ये नोकरी पा सकते हैं डिपलोमा और ITI के लिए ये vacancies नहीं है उनके लिए बादवाली vacancy है जिनका मैं जिकर करने जा रहा हूँ अब आप देखिए जड़ा स्टाइपिन ट्रेनी केटेगरी वन वाला अगर हम बात करें तो देखिए इसमें आपकी जो ब्रांचे स्चुरू हो रही है वो केमिकल से स्चुरू हो रही है अगर इलेक्टिकल से आप देखें अब देखिए आप यहां पर देखिए वेकेंसी की भरमार है इलेक्टिकल में इलेक्टिकल में एक सो चौवालिस वेकेंसी है वन फुर्टिफोर वेकेंसी फॉर इलेक्टिकल डिप्लोमा स्टुडेंट्स अगर आपने इलेक्टिकल से डिप्लोमा किया है तो 144 पद आपके लिए निकाले गए हैं बार्क जैसी प्रतिस्ठिर संस्था में इससे अधिक पदों की तो उम्मीद भी आप मत करिए और अगर आपने दम है अगर आपने मेहनत किया है अगर आपने रात रात भर जक्के पढ़ाई करी है अगर चाट गए हैं आप सवालों को अगर आप एक अच्छे स्टुडेंट हैं तो बेटा एक सीट आए तब भी निकाल सकते हैं 144 सीट आई है तो संभावना 144 गुना अधिक बनती है आपके सेलेक्ट होने की इलेक्ट्रोनिक्स में 98 है connectivity में 59 है अब बारी आती है उस ब्राइच की जिसको लोगों ने आजकल मुद्दा बना दिया है भाईया मेकेनिकल में तो वेकेंसी ही नहीं आती है रास्ट्री आपदा घोषित कर दिया है लोगोंने कि mechanical में vacancy नवाना राश्टी आपदा हो गई है mechanical में proper vacancy आती है उन लोगों के भकावे में बिल्कुल मत आई है जो आप से कहते हैं mechanical vacancy नहीं आती है वो aware ही नहीं है उनको नहीं पता है सबसे अधिक vacancy mechanical में दिया है बारक वालों ने सबसे अधिक 328 328 वेकेंसी केवल mechanical के डिप्लोमा के बच्चों के लिए क्वालिफिकेशन क्या है डिप्लोमा मेकेनिकल धान से देख देख देजिए तो 328 पर निकाले हैं इसमें selection लेने के लिए आपके लिए परयाप्त है लेकिन परयाप्त कब होंगे प्रशनी उठता है परयाप्त कब है किनके लिए परयाप्त है जो तैयारी तब करेंगे जब अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर देंगे यह उनके लिए आसान है सिविल के लिए 62 वेकेंसी है सिविल के थोड़ी से कम वेकेंसी यहाँ पर है लेकिन 62 वेकेंसी भी बहुत होती है उसके बाद अगर हम इसमें देखें next देखें अगर category 2 category 2 मतलब ITI के बच्चों की जो जौब है उसके लिए है stipend trainee वाली इसमें देखिए आप वेकेंसी का नंबर देखिए बाकी सब छोड़ देखिए वेकेंसी का नंबर देखिए फिटर अगर आपने ITI फिटर टेट से किया है 698 वेकेंसी तर्नर या मशीनिस्ट से किया है 213 वेकेंसी वेल्डर से किया है तो 99 वेकेंसी मेकैनिक मशीन टूल मेंटिनेंस से किया है 18 वेकेंसी अगर आप इलेक्टिशियन से आपने किया है तो 399 वेकेंसी इलेक्ट्रोनिक से और मशीन से किया है तो 226 वेकेंसी अपरचुंटी आपके दर्वाजे पर खड़ी हुई है उसको भुनाना उसको कैश कराना आपकी जिम्मेदारी है आप नहीं करा पाएंगे तो आप फिर पस्ताते रह जाएंगे ये बात आप मेरी मान लेजिए आपके दर्वाजे पर है और मैं आपको बताऊं कि Target with Alok Online Institute में स बहुत सारी चीज़ें आपको देंगे तो बार्क में आप सेलेक्शन ले पाएं इसमें पूरा कोशिश हमारा भी रहेगा पूरा योगदान हमारा भी रहेगा बाकी अन चीज़ें एज लिमिट वगएरा है इस नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड करके पूरा पढ़िएगा देखिए अन जो ब्रांचेस होते हैं स्ट्रीम्स होती है इस्टूमेंट मशीन है आरेसी में है ड्राफ्ट मैन में है ये सारे वेकेंसी देखिए 95 वेकेंसी के लिए हैं तो ITI वालों बहुत बढ़िया मौका है भारत के उस अंस्थान में नौकरी करने का मौका है बच्चों जिसमें नौकरी करने का सपना देखते हैं लोग तो मौके को भुनाईए बाकी देखिए एज लिमिट वगएरे देखिए काटेगरी वन की जो स्टैपन ट 24 है के टेगरी टू वाली की 22 है ठीक है न एज लिमिट का एक्स्टेंशन क्या है यह तमाम सारी चीजें आप इस पूरे नोटिफिकेशन को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा इसमें ऐसी कोई बहुत बढ़ी रात नहीं है बाकि एक्जाम का पैटर्न अगरा भी बाहर आगे दिया हुआ है कि एक्जाम में किस प्रकार के कोशन आएंगे एक्जाम में कोई अलग कोशन नहीं आएगा टेकनिकल आएगा ठीक है न और जो discipline है आपका mechanical है तो mechanical पूछेगा electrical है तो electrical पूछेगा, civil है तो civil पूछेगा तो इन सब पर बहुत परिशान नहीं होना है दो ही चीज़ें आपसे पूछ सकते हैं और वो take और non-take इसके अलावाद थोड़े न पूछ लेंगे वो अपना तयार रखिए जो advanced test होगा उसमें आपका 50 question होंगे, 3 marks से question होंगे एक गलती करने पर minus 1 मिलेगा, मतलब 130 की minus marking है तो यह सारी चीज़ें है जो कि हर exam में होती है तो उसमें कुछ अलग से बताने वाला नहीं है हाँ, how to apply, apply कैसे करना है तो आपको बार्क के website पर जा करके apply करना है वहाँ से apply करिए और इस exam को crack करने के जो रणनीती है उसे अभी से ब्राना प्रारंब कर दीजिए last moment पर एन मोके पर रणनीत बनाएंगे तो रणनीत आपकी सफल नहीं होगी ये चीज़ा आप बिल्कुल सच्छे से समझ लीजिए क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको अभीमन्यू नहीं बनना है कि आपने रणचेत्र में प्रवेश्टो कर लिया आपने चक्रविव में प्रवेश्टो कर लिया लेकिन उसको भेद करके आप बाहर नहीं निकल पाए वो अभीमन्यू आपको नहीं बनना है आपको तो अरजुन बनना है जो रणचेत्र में युद्ध में चक्रविव में अंदर घुसना भी जानता है और उसे भेद करके बाहर निकलना भी जानता है तो ये महत्तपूर सुचना बच्चों आप की लिए थी जिसको हमने आप तक प्रिशित किया Target with Alok Online Institute का हर सम्भव प्रयास रहेगा कि बार्ख की इस वेकेंसी में हम आपके सेलेक्शन दिलाने में आपकी मदद कर पाएं लेकिन जब तक आप प्रयास नहीं करेंगे प्लानिंग, फ्री क्लासेस देने का, क्या इसके पेड़ बैचिस लांच करना है एक इंपोर्टन बात और मैं आपको बता दूँ कि इस बार की वेकेंसी में इंटर्व्यू भी है तो इंटर्व्यू का भी एक बार महत्तपूर योगदान है इंटर्व्यू के लिए कैसे प्रिपेर होना है उस पर भी मैं डीटेल चर्चा करूँगा फिलाल आज के लिए इतना है सबसे पहला काम करिए जा करके, जब भी मेरा आप वीडियो देख रहे हैं नेक्स्ट डे जा करके या उसी दिन जा करके आप फार्म भरिए फार्म भरिए, फार्म कंप्लीट करिए उसके बाद रड़नीत पर और अन तमाम सारी बातों पे चर्चा करने के लिए मैं आपके बेच हमेशा उपलब्द हूँ थैंक्यू सो मच, बबाई, टेक केर